तो दोस्तों नमस्कार आप देख रहे हैं Fantasy Sports Spy YouTube चैनल और मैं हूँ गौरव आज हम जो चैनल में मैच कवर करने वाले हैं वो रहेगा D.A.B. पोकाल जो कि जर्मन कप होता है उसका मैच का सेवी फाइनल जो मुकाबला है Bayern Munich वर्सिस एंटराक फ्रेंकफर्ट के बीच इस मुकाबले का करते हैं Detail Analysis और इस मैच की जो 6 Grand League और 1 Final जो Small League टीम है वो आपको मारे Telegram चैनल में मिलेगी जिसका Link description में जरूर जुड़ जाईए तो इसके अलावा और भी आद बहुत सारे मैचेस खिले जाएंगे इन सभी मैचेस की भी Final Small League टीम आपको मारे Telegram चैनल में मिलेगी तो Link description में जरूर जुड़ जुड़िए तो आप चलते हैं इस मैच का करते हैं Detail Analysis तो Bayern Munich और Frankfurt के बीच Semi Final मैच जो एक खिला जाएगा आज रात दोस्तों 12 बच के 15 एम पे मैच सुरू होने वाला है कि सबसे बहले बात करें वर्ल्ड का Best Clubs में Bayern Munich आता है और यहां पे Bundesliga का कभी Best Club है लगातार कई सीजन से Bundesliga का जीत रहा है सीजन भी First Position में और लगभग जीतने ही वाला है 70 points इनके हो गए 90 गोल है स्कोर कर चुक है और सिर्फ 30 गोल ही इन्योंने concede किये है यानि कि Best Attack भी इनीका है लीग में और Best Defense भी इनीका है अब हम यहां पे Interact Frankfurt के देखते हैं तो 11 पोजीशन में 18 टीम में 11 पोजीशन में Bayern Munich के पूरे आधे points है यहां पे 35 points है सिर्फ और इन्होंने 49 गोल स्कोर के जब कि 55 गोल इन्होंने concede कर दिया है तो आप on paper यहां पे अनुमान लगा सकते हैं कि clear favorites आज के जो semi-final match में Bayern Munich की team होने वाली है और इन दोर्व टीमों के भी जो आज semi-final जीतेगा वो Bayern Leverkusen से final खेलेगा कल आपको याद होगा सार ब्रोकन जो की 4th tier की team थी उससे Bayern Leverkusen का मैस तो और उना ने 3-0 से उसको हरा दिया था अब अभी तक आप हमारे telegram चैनल से नहीं जुड़ोए तो ज़रूर जुड़ जुड़ जाए at the rate fantasy sports spice रचमार के आप जुड़ सकते हैं लगभग 962 subscribers हमारे हो चुक है धिरे धिरे बढ़ ले और काफी अच्छी हमारी winnings हो रही है तो अब हम कुछ recent matches के result देखते हैं तो Bayern Munich के बारे में सबसे बहले में बताना चाओंगा यह साल 2020 में अभी तक इनोंने जीतने भी 15-20 matches के लिए अभी तक unbeaten है एक भी match नहीं आ रहे है तो लाश्टे चार matches इन दोनों टीमों के बीची लाश्ट में में हुआ था एक match 10-15 दिन पहले वो 5-2 से Bayern Munich ने फ्रेंफट को रहा था इस match के बारे में आगे बात करते हैं उसके बाद 1-0 से डोटमन को रहा है बड़ी टीम को फिर 5-0 से डरसर डोप और 4-2 से लेवर कुसन को रहा है तो लाश्टे चार matches चार जीत और बहुत शांदर फॉर्म हर लगबग लाश्टे चार matches में इन्हों ने 15 गोल स्कोर किया है Bayern Munich की टीम ने तो इससे आपको पतल गया कितनी शांदर फॉर्म में ये टीम चल लिया है Frankfurt के लाश्टे चार matches देखते है तीन तीन ड्रॉप फ्राइबग से केला उसके बाद 2-1 से इन्हों ने वोल्स बक कराया 3-0 से ब्रेमन कराया लेकिन फिर पिछला match ये 2-0 से माइन से हार गया तो recent form Frankfurt की भी ठीक टाक है एक हार है एक ड्रॉप है और दो बड़ी जीत है अब हम इन दोन्य टीमों के पिछ अभी तक एक जो head to head match हुआ था उसमें एक 0 से यहाँ पर Bayern Munich ने यहाँ पर 5-2 से Frankfurt कराया था तो मैं एक बार आपको उस match की stats दिखा देता हूँ तो यह था वो मैच 10-15 दिन पहले आज से हुआ था पांच गोल बायन मुनिक ने मारते जिसमें गोरेस का मुलर लेवनडवसकी डेविस और एक हिंट्रेगर का गोल ता लेकिन यहाँ पे Frankfurt से हिंट्रेगर जो इनकी star center back है सबसे जादा गोल है एक center back है उन्होंने तीन मिनट में दो गोल मार जिया था और गेम पलट दिया था एक तरीके थे आपको सेद यह मैच याद होगा अब यहाँ बायन मुनिक पहले ऐसे रूमर सार थे कि बायन मुनिक की जो टीम है कुछ मेन प्लियर्स को रेस्ट दे सकती है क्योंकि कब मैच को टीम उतना सीरियस नहीं नहीं ले दिया लेकिन फिर भी यह सेमी फाइनल नॉकाओट पिक्सचर है और कब हार टीम जीतना चाह तो आज का मैच यह प्लियर डेफिनेटली खेलने वाले है मैनवल नॉयन इनके गुलकीबर है वर्ल्ड बेस्ट गुलकीबर में इनका नाम आता है और आज इनको जाता कुछ करने का मौका नहीं मिलेगा लेकिन यह पासिस बहुत ज्यादा बनाते है अब इनके जो चारी ड सेंटर बेक पोजीशन में खेलेंगे दोनों हैड़ास में स्कोर कर सकते हैं लेकिन इन दोनों प्लियर्स के बहुत ज्यादा पासिस आने वाले है और साथ में जूस्वा एकिमिच जो इनके डिफेंसिव मिट्फिल्डर है यह प्लेयर दोस्तों सारे सेट पीसेज लेता है असिष्ट मास्टर है प्लेयर और पास मास्टर है तो यह इसके अलावा यह कभी-कभी गोल स्कोर भी कर देते हैं अब लिरॉइन गोरेस्का खेलींगे सेंटरल मिट्फिल्ड में रीसेंट फॉम इनकी बहुत बढ़ी है गोल्स मार रहे है पिछले तीन-चार मैचेस में इ परफॉर्म कर रहे है यह दोनु प्लेयर भी गोल असिष्ट कर सकते हैं और लेवन डॉस्की की बात करूँ इनके बारे में तो जितना काज है उतनका में इनके स्टाय स्ट्राइकर सबसे ज्यादा गोल पिछले लास्ट चार्ज जेजन से बुंदस लीगा में यही प्लेयर मारता रहा है पैनाल्टी में भी यह रहेंगे तो क्लियर हमारे लिए केप्टनसी की चॉइस रहने वाले हैं अब हम बायन मिनिक के सीजन के स्टेट्स देखते हैं देखिए लेवन डॉस्की तो अलगी लीग में खिलने एक 30 गोल लेवन डॉस्की के बितक हो चुके है जिस गोल थोमस मुलर के 5 गोरसका, 4 पावाट, 4 परिसिच, अलफंसर डेविस 3, केमिस 3, जिचकी दीन और पिंक्सली कोमें 3 गोल साती थियागो एलसेंटरा के भी 3 गोल है अब थियागो एलसेंटरा के बारे में एक चीज कहना चाओंगा रिसेंट कुछ मैचेस में इंजर थे लेकिन आज के मैच में कुछ ऐसे रूमर्स भी आ रहे थियागो वापसी कर सकते हैं, इनकी मिटफील माश्टर है, अगर थियागो वापसी करेंगे तो फिर या वो कोमें या गोरसका, इन दोनों में से किसी एक की प्लेस में आ सकते हैं, और वो एक बहुत बढ़िया बॉक तो ये कुछ इनके असिस्ट स्टेट है, और बायन म्यूनिक एक ऐसी टीम है, जिनकी टीम से कोई भी प्लेयर मिस करने का यहाँ पे मन नहीं करता है, मतलब हर एक प्लेयर इनकी टीम में काफी ज्यादा इंपोर्टेंट है, अब हम बात करते हैं, यहाँ पे इंटराग फ्र सकते हैं, चार इनके डिफेंडर्स कहलते हैं, हिंट्रेगर अबराहिम सेंटर बैक पोजीशन में कहलेंगे, हिंट्रेगर के बारे में बहुत बार मैं आपको बता चुका हूँ, इनकी टीम के टॉप स्कोडर एक डिफेंडर है, वो हिंट्रेगर है, बायन के अगे लास्ट लास्ट एक मैच खेला था इनकी टीम ने, उसमें इल्सेंकर ने यहाँ पे सबसीट्यूट अपेलियम जीती और तीन-चार मिनट में इनकी टीम सेट पीसे लेते हैं, अब इनके कोश्टिक इंजट है तो उनके प्लेज में 100 आजेंगे, हालनके अभी तक इनके इंप्रेज नीक है, इनसे भी उमीद्य थी, लेकिन फिर भी एक गोल असिस्ट कर सकते हैं, और कमाड़ा खेलींगे दूसरे विंग में, कमाड़ा भी गोल असिस्ट कर सकते हैं, अब इनके जो में इस ट्रैकर है वो है, अंडरे शिल्वा, जो इनके पेनल्टी टेकर भी हूँग है, औ पसेंसिया इंजड है, साथ गोल है, इनके बारे में बात नहीं करेंगे, सबेस्टियान रोड़ा के तीन असिस्ट है, जिसमें दो सेटपीसेज में है, कौनर्स इनके यही लेते है, अलमेनी टोरे, टिकोष्टा, पसेंसिया तीन-तीन, कमाड़ा, सिल्वा, बास दो, सौ औ और दो-दो असिस्ट, तो यह कुछ इनके असिस्ट स्टैट है, आप चाहे तो वीडियो पॉस्ट करके इसका स्क्रीन शॉट ले सकते हैं, तो फिलाल मोस्ट इंपर्टेंट प्लियर जैसा मैं एक बार पताया, बायन की पूरी टीम इपर्टेंट है, फिर भी मैं आपको ल बायन फेवरेट से है, वालिटी वाइस भी बायन फेवरेट से है, तो ख्लियर ली मेरी प्रेडिक्शन 3-1 बायन रहने वाली है, हलंकि उलट फेर हो सकता है, क्योंकि 2018 का जो डीयर भी पोकॉल था, उसमें फ्रेंकफर्ट ने यही स्कॉल लाइन से बायन को रहता था 3-1 से लेकिन आज के ट्रेंट में देखा जाए तो बायन बहुत जादा एक तरीके से बायन की टीम फेवरेट से है, तो यहाँ पे डियर ली मेरी प्रेडिक्शन बायन की फेवरेट में जाने वाली है, लेकिन फिर भी आपको GL में 6 टीम बनानी है, जिसमें 00-Draw एक टीम रहेगी इसके अलावा 1-0 फ्रेंकफर्ड की टीम भी देनी है, 1-0 बायन क्रिंशीट वाली टीम भी देनी है, ऐसे करके 6 अलेग अलेग जियल और 1 फाइनल स्मॉल लीक्ट की टीम आपको जरूर बनाना नहीं, अगर आपको नहीं आती तो आप मेरी टेली ग्राम चैनल में जूड सक काफी अच्छी है हमारी वीलिंग सुरी है तो जरूर जो जाई है आपको लिंक के डिस्क्रिप्शन में मिल जागा तो फिलाल यह मैंने आज का यहां पे स्रेडियूल आपके लिए डाल दिया है तो फिलाल जो मैंने डेमो टीम बनाई है वो में आपको दिखाता हूं तो जोस्तों यह है मेरी डेमो टीम जो मेरी प्रेडिक्शन 3-1 या 3-0 बायन वाली है जिसमें क्लियरली मैंने बायन के साथ और इंट्राक फ्रेंकवर्ट के चार प्लियां अब यहां मैं बायन के तीन डिफेंडर्स ले गया हूं डेविस, पवाड और बोटिंग आप बोटिंग के प्लेस में आलावा ले सकते हैं गोल कीपर टैप मैंने फ्रेंकवर्ट के लिए जो आज काफी सेफ करते हैं एक मैंने हिंट्रेगर ले लिया इनके टॉप स्कोरर चिनों ने लाश्ट टाइम बायन के अगेश्ट दो गोल मारे थे अब यहां पर मैंने इनके चार में अटेकर्स में लेवंडॉस की मूलर और गनेवरी मेरे साब से यह तीन प्लेयर कंफर्म आपको लेने चाहिए अब जो एक प्लेयर यहां पर बसता है यह किमिच, कुरेसका और इसके अलबग किंसली कोवन इन तीन में से कोई एक प्लेयर आप ले सकते हैं अब यह पुड़ा आपके लगवे डिपेंड करने वाला है या आप चाहिए तो यहां पर एक डिफेंडर रटा कि भी एक एक एक्स्ट्र अटेकर जा सकते हैं क्योंकि बायन का हर एक प्लेयर इंपर्टेंड रहता है लेकिन अगर यहां आप तो यह आपके उपर डिपेंड करते हैं किसको वाइस केप्टन करें तो दोस्तों यह था पूरा वीडियो आपको मारे टेलीग्राम में मिलेगी लिंक डिस्क्रिप्सिन में जरूर जूड़ जाईए तो मिलते हैं एक और वीडियो के साथ जहन चेवाइब